हेलो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि अभी जो है दिवाली आ चुकी है और सभी लोग अपने घरों में एलईडी lights लगा रहे होंगे, झालरें लगा रहे होंगे अपने घरों के दरवाजे पर। तो दोस्तों जैसा कि आपको यहाँ पर वीडियो में दिखाई दे रहा है, ये देखिए कुछ इस तरह की झालर जो है हमने भी यहाँ पर लगाई हुई है। और इसके अलावा मैं आपको दिखाता हूँ दूसरी तरफ, तो यहाँ पर भी हमने झालर यहाँ पर लगाई हुई है, जैसा कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो ये जो झालर है इनके कनेक्शन कैसे करने हैं, झालर तो हम लोग लगा लेंगे इस तरह की, लेकिन इनके कनेक्शन कैसे करने हैं ताकि सही तरीके से ये प्रॉपर तरीके से ये जल पाएँ और बिल्कुल भी ख़राब ना हो पाएँ, इसका यूज़ जो है हम अगले साल भी कर पाएँ। तो सारे कनेक्शन आज इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ। मेरा नाम है संजू, आप देख रहे हैं लर्निंग BABA. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के अपने वीडियो।
जैसे कि आपको को।
वीडियो में दिखाई दे रहा है इस तरीके से आपको सारी झालर्स को आराम से लटका लेना है। तो अब क्या करना है दोस्तों, आपको एक लंबी सी वायर चाहिए। तो एक लंबी सी वायर आप अलग से ले सकते हैं, यह हो सकता है ये कॉपर की वायर हो, एल्यूमिनियम की वायर हो, जैसी आप लेना चाहें वैसी ले सकते हैं, चाहे सस्ती वाली ले लो चाहे महंगे वाली ले लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने सस्ती वाली एक वायर ले रखी है एल्यूमिनियम की। तो ये देखिए दोस्तों ये नीली और वाइट कलर की वायर आपको दिखाई दे रही है। तो एक झालर का सिरा जो है हमारा यहाँ पर गया हुआ है ऊपर की साइड में, तो ये झालर का इनपुट है। तो इस इनपुट पे इस तरीके से आपको जोड़ देना है एंड पॉइंट पर। ठीक है दोस्तों, जो सबसे एंड पॉइंट है वहाँ पर ये दोनों इनपुट को आपको जोड़ देना है। उसके बाद ये जो वायर है दोस्तों धीरे धीरे करके सेकंड जो हमारी झालर लगी है उसके पास तक गई हुई है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों ये जो वायर है आराम से यहाँ तक आ चुकी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सेकंड हमारी झालर है, तो इसका ये जो है इनपुट है। तो इसी वायर में हमने क्या किया है, एक एक जो इनपुट है, एक इनपुट वायर है जो झालर की, उसे हमने वाइट कलर में जोड़ दिया है और दूसरा जो है नीले कलर वाली जो वायर है इसमें हमने जोड़ दिया है। तो इस तरीके से यहाँ पर कनेक्शन आपको कर देने हैं। तो ये जो वायर है इसी को हम लोग आगे ले गए हैं। तो आगे ले जाने के बाद इसे क्या करना है, देखिए दोस्तों जो नेक्स्ट झालर है हमारी, नेक्स्ट झालर के भी कनेक्शन इसी तरीके से आपको कर देना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो इसका इनपुट है नेक्स्ट झालर का, तो इसमें भी हमने क्या किया है, एक जो है नीली वायर में और एक जो है यहाँ पर सफ़ेद वायर में कनेक्शन कर दिया है। उसके बाद जो है यही वायर जो है आगे भी चलती रह रही है। तो यहाँ पर भी आगे जाकर ये वायर के साथ में हमने जो लास्ट हमारी जो झालर है यहाँ पर ये जो है इसे भी हमने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया है इस वायर के साथ में। आप देख सकते हैं इसका इनपुट जो है हमने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया है। तो यहाँ पर भी आपको इसी तरीके से कनेक्ट कनेक्शन है ये हमने पैरेलल में कर रखे हैं, यानी समांतर क्रम में कनेक्शन कर रखे हैं।
दोस्तों ये जो करना है।
ठीक है, अगर श्रेणी में जोड़ोगे यानी कि सीरीज़ में जोड़ोगे तो ये झालर जो है ठीक प्रॉपर तरीके से नहीं जलेंगी। तो इसलिए आपको पैरेलल में ही कनेक्शन इनके करने हैं, जैसे मैंने आपको यहाँ पर बताए हैं। आप देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने क्या किया है, ये जो वायर आई है इसमें एक प्लग लगा दिया है। ये देखिए दोस्तों ये जो है ये प्लग लगा दिया है इसके एंड सिरे पे। तो इसे हमने क्या करना है, इसे अपने जो सप्लाई बोर्ड है इससे हमें कनेक्ट कर देना है। तो जैसे ही आप सप्लाई देंगे दोस्तों तो ये सारी झालर जो है जलना स्टार्ट करेंगी, सारी झालर जो है फंक्शन करना स्टार्ट करेंगी।
अब अब क्या होगा?
तो कुछ इस तरह का नज़ारा आपके घर के सामने हो जाएगा। तो I hope दोस्तों ये जो कनेक्शन है आपको सही ढंग से पूरी तरीके से समझ में आ गए होंगे। और अगर कोई भी दिक्कत हो, कोई भी परेशानी हो तो नीचे कमेंट कर देना, मैं उस पर पर्टिकुलर वीडियो बना दूंगा। एंड तब तक के लिए नमस्कार।